Tenth and twelfth CBSE board exam pattern क्या रहने वाला है, क्या सेकंड सेमेस्टर ऑब्जेक्टिव होगा, सब्जेक्टिव होगा या मिक्स होगा, एग्जाम कितने घंटे का होगा, क्या इंटरनल चॉइस होंगी या नहीं, इन सब सवालों का जवाब पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मैं सुरेश और आपका अपने यूट्यूब चैनल डिवाइन मैथमेटिक्स में आप सबका स्वागत है। सीबीएसई ने आप लोगों को बताना चाहूँगी, सीबीएसई ने 10th और 12th क्लास में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए sample paper जारी कर दिए गए हैं। वह sample paper के साथ साथ मार्किंग भी जारी कर दी है। sample paper आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके या सीबीएसई की ऑफिशियल website C B S E academy dot N I C पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सीबीएसई की ऑफिशियल website को दोबारा बताना चाहूँगी। सीबीएसई के ऑफिशियल website है C B S E academic dot N I C dot in पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप सीबीएसई की website पर क्लिक करेंगे तो उनका अपना होम पेज ओपन होगा, उस पर आपको CBSE term two sample question paper पर क्लिक करना है। इसके बाद पीडीएफ फाइल ओपन होगी, वहाँ पर आपको 10th के sample paper चाहिए या 12th के sample paper चाहिए, उस पर क्लिक करके sample paper ओपन हो जाएंगे, वहाँ से आप sample paper को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपको बताना चाहूँगी, आपके मन में बहुत सारे सवाल होंगे कि हमारा, अ, 10th और 12th जो CBSE बोर्ड exampattern है वो क्या रहने वाला है। तो ये हमारा कम्प्लीटली सब्जेक्टिव रहने वाला है, वहाँ पे कोई भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, क्योंकि आप सबको पता है सीबीएसई ने अब की बार फर्स्ट टाइम जो 10th और 12th के एग्जाम है वो 2 सेमेस्टर में डिवाइड किए हैं। फर्स्ट सेमेस्टर जो था वो कम्प्लीटली ऑब्जेक्टिव बेस था, अब की बार जो सेकंड सेमेस्टर है वो कम्प्लीटली सब्जेक्टिव बेस रहेगा, वहाँ कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं रहेगा। एग्जाम 2 घंटे का होने वाला है। इंटरनल चॉइस आपको दी जाएंगी, हर सेक्शन में अलग-अलग इंटरनल चॉइस रहेंगी, किसी के अंदर 2 हो सकती है, किसी के अंदर 1 हो सकती है, लेकिन इंटरनल चॉइस आपको मिलेंगी। मैथ्स की बात करूं 10th क्लास के, तो 10th क्लास के मैथ्स के अंदर टोटल 14 क्वेश्चंस होंगे, 3 सेक्शंस में डिवाइड होंगे, सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3। सेक्शन फर्स्ट की बात करूं तो 2 2 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, 6, 6 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे 2 2 मार्क्स के, मीन्स टोटल 12 मार्क्स का रहेगा। वहाँ पे 2 क्वेश्चंस के अंदर आपको इंटरनल चॉइस गिवन होगी कि आप उन दोनों में से कोई एक कर सकते हो, ठीक है। सेक्शन सेकंड की बात करना चाहूँ तो 3 3 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, 4, ठीक है, 3 3 मार्क्स के 4 क्वेश्चन रहेंगे, मीन्स हमारे पास टोटल 12 मार्क्स का काम आएगा। यहाँ पे केवल और केवल एक ही इंटरनल चॉइस आपको दी जाएगी। सेक्शन थर्ड की बात करूँ तो 4 4 नंबर के 4 क्वेश्चंस रहेंगे, मीन्स 16 मार्क्स का काम हमारे पास सेक्शन थर्ड से आएगा। थर्ड जो सेक्शन है वहाँ पे मैथ्स की स्पेशली बात करना चाहूँ तो वहाँ पे केस स्टडी बेस्ड 2 क्वेश्चंस आएंगे। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस को करना काफ़ी ईजी होता है, मुश्किल नहीं होता। तो ये हमारा टोटल फोर्टीन क्वेश्चन रहे, रहने वाले हैं हमारे मैथ्स के टेंथ क्लास की बात करना चाहूँ। बीएसई ने टेंथ और ट्वेल्थ जो बोर्ड एग्जाम है उसकी डेट भी अनाउंस कर दी गई है। एग्जाम हमारे 26 अप्रैल से रहने वाले हैं, तो आप लोग खूब पढ़िए, मज़े से पढ़िए, एग्जाम अच्छा ही होगा, ज़्यादा टफ नहीं आने वाला। टफ कुछ नहीं होता, आप पढ़ेंगे तो इजी लगेगा, नहीं पढ़ेंगे तो वो टफ लगेगा। तो लगे रहिए, अभी काफ़ी टाइम है। जिस, जिन बच्चों ने अभी तक भी पढ़ना चालू नहीं किया तो आपके पास अब भी टाइम है, आप अच्छा एग्जाम कर सकते हैं, अब भी स्टार्ट करोगे तो, लेकिन उसके लिए आपको दिन रात मेहनत करने की ज़रूरत है। Thank you.